Hello friends, welcome to my YouTube channel THEMISSION247। Friends, हम एक वीडियो सीरीज लेकर आए हैं जिसमें top most 1000 current affair के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, जो SSC GD के exam को टारगेट करके बनाया गया है। ये वीडियो सीरीज का पहला वीडियो है जिसमें आपको टॉप 50 क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। इस तरह के टोटल 20 वीडियोस आपको अपलोड किए जाएंगे। एवरी डे ये वीडियो नाइन ओ क्लॉक आपको चैनल पे मिल जाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ये वीडियो सीरीज आप कंप्लीट कर पाएँ। इससे मैक्सिमम क्वेश्चन आपको एग्जाम्स में देखने को मिलेंगे। तो चलिए क्वेश्चन शुरू करते हैं। फ्रेंच ओपन 2021 की महिला विजेता कौन रही? इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, लेकिन मैं आपको डायरेक्ट आंसर बताता चलूँगा क्योंकि मैं अगर चारों ऑप्शंस पढ़ा तो ये वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। राइट आंसर इसका हो जाएगा बारबोरा क्रेजिकोवा। फ्रेंड्स, जितने भी ग्रैंड स्लैम है ना टेनिस वाले, चार ग्रैंड स्लैम होते हैं, चारों को चार आप याद कर लीजिएगा। फ्रेंच ओपन, ऑस्ट्रेलियाई open, US open, Wimbledon open, ठीक है। उस चारों से चारों से आपको क्वेश्चन देखने को मिलता है, चारों इंपॉर्टेंट्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हाल ही में किसे भारत का नया चुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है? राइट आंसर इसका हो जाएगा अनूप चंद्र पांडे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, सड़सठवां राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में किस राज्य को की फिल्म को पर्यावरण संरक्षण पर सर्वश्रेष्ठ फिल्म अवार्ड दिया गया? ठीक है, तो इसके राइट आंसर हो जाएंगे अरुणाचल प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार के किस नदी को डगमारा जल विद्युत परियोजना का निर्माण किया जा रहा है? बिहार के किस नदी पर डगमारा जल विद्युत परियोजना का निर्माण किया जा रहा है? राइट आंसर हो जाएगा बिहार के कोसी नदी पे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चित पुस्तक होम इन द वर्ल्ड के लेखक कौन हैं? राइट आंसर इसके हो जाएंगे प्रोफेसर अमर्त्य सेन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मई 2021 में किस अफ्रीकी देश ने इबोला वायरस के प्रकोप की समाप्ति की घोषणा कर दी है? ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा इसके Congo, Democratic Republic of Congo. Congo में ये जो इबोला वायरस था इसके प्रकोप की समाप्ति की घोषणा कर दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैक्स 1407 क्या है? मैक्स 1407 क्या है? राइट आंसर इसके हो जाएंगे सोयाबीन की एक नई किस्म है मैक्स 1407, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रहा दहला बांध किस न, किस देश में स्थित है? दहला बांध ये काफ़ी चर्चा में रहा है, तो इसके राइट आंसर हो जाएंगे अफगानिस्तान में, जो इंडिया के सहयोग से बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 11-12 मई को वर्चुअल रूप से आयोजित की जाने आयोजित पहली ब्रिक्स रोजगार कार्य समूह ईडब्ल्यूजी की बैठक की अध्यक्षता किस देश ने की? इसके राइट आंसर हो जाएंगे भारत। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने एशिया के सबसे लंबे हाई स्पीड टेस्ट ट्रैक का उद्घाटन किया, वह कहाँ है? इसके राइट आंसर हो जाएंगे इंदौर, मध्य प्रदेश। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। 8 मई को भारतीय नौसेना ने दक्षिण अरब सागर में किस देश के साथ पैसेक्स एक्सरसाइज किया? फ्रेंड्स, हमने आपको बताया भी था पहले कि जितने भी एक्सरसाइज होते हैं सैनिक युद्ध अभ्यास, उसको आप कर लीजिएगा, इससे भी आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा इंडोनेशिया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 9 मई 2021 को रघुनाथ महापात्र का कोरोना से निधन हो गया, उनके संबंध में कौन सा कथन सत्य है? वे एक प्रसिद्ध मूर्तिकार थे। 2013 में उन्हें पद, पद्म विभूषण सम्मान दिया गया था। उन्हें 2018 में राज्यसभा के लिए नामित किया गया। उपयुक्त में से सभी, तो इसके राइट आंसर हो जाएंगे उपयुक्त में से सभी। वे एक मूर्तिकार थे जिनका, जिनको 2013 में पद्म विभूषण भी दिया गया और 2018 में उनको राज्यसभा के लिए नामित भी किया गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हाल ही में प्रारंभ की गई योजना पर्वत धारा योजना का संबंध किस राज्य से है? राइट आंसर हो जाएगा हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश से पर्वत धारा योजना का संबंध है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2022 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? खेल का आयोजन आगे किस देश में किया जाएगा आने वाले वर्ष में? ठीक है, वे सभी को आप याद कर लीजिएगा, ये भी आपके एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहता है, इंपॉर्टेंट भी रहता है। तो इसके राइट आंसर हो जाएंगे भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर की सूची में शामिल की गई में शामिल भारतीय स्थल भोरा घाट लतेम घाट का संबंध किस राज्य से है? ठीक है, राइट आंसर है इसके मध्य प्रदेश। अभी हाल ही में उसको यूनेस्को में शामिल किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाल अधिकार संरक्षण आयोग द्वारा बच्चों की मानसिक तनाव से दूर रखने के लिए किस पहल की शुरुआत की गई है? बच्चों को मानसिक तनाव से दूर रखने के लिए किस पहल की शुरुआत की गई है? राइट आंसर इसकी हो जाएगी संवेदना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। 22 मई 2021 को मनाए गए जैव विविधता दिवस का थीम क्या था?
राइट आंसर इसके हो जाएंगे we are part of the solution, C number. Next question की ओर चलते हैं। हाल ही में अंटार्कटिका महाद्वीप से अलग हुए दुनिया के सबसे बड़े हिमखंड को, हिमखंड का क्या नाम है? ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा। अंटार्कटिका महाद्वीप से एक बहुत बड़ा हिमखंड यानी कि बर्फ का एक टुकड़ा अलग हुआ है, उसका नामकरण किया गया और उसका नाम क्या है? ए सेवेंटी सिक्स। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय मूल की किस महिला को अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने व्हाइट हाउस का वरिष्ठ सलाहकार नियुक्त किया है? ठीक है, तो इसके राइट आंसर हो जाएंगे नीरा टंडन। ये क्वेश्चन आप सभी जानते भी होंगे। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हाल ही में किस प्रसिद्ध बास्केटबॉल खिलाड़ी को बास्केटबॉल हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया? राइट आंसर इसके हो जाएंगे कोब ब्रायंट। ठीक है, कोब ब्रायंट को बास्केट हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में नासा ने 2023 तक चंद्रमा पर पहला मोबाइल रोबोट भेजने की घोषणा की। इस रोबोट के रोवर का नाम क्या है? इसके राइट आंसर हो जाएंगे वाइपर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित सुपेस पोर्टल, सुपेस पोर्टल किसके द्वारा लॉन्च किया गया? आपके ऑप्शंस हैं सर्वोच्च न्यायालय, नीति आयोग, शिक्षा मंत्रालय, रक्षा मंत्रालय। जिसके राइट आंसर हो जाएंगे सर्वोच्च न्यायालय। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हरे कृष्ण मेहताब द्वारा लिखित पुस्तक उड़ीसा इतिहास का विमोचन किसने किया? राइट आंसर हो जाएंगे नरेंद्र मोदी द्वारा इसका विमोचन किया गया। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ग्लोबल जेंडर गैप 2021 के संबंध में कौन सा कथन सही है? यह विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी किया जाता है। प्रथम प्रथम स्थान स्विट्जरलैंड को प्राप्त हुआ। भारत को 140 स्थान प्राप्त हुआ। और फोर्थ नंबर है 2020 में भारत का स्थान 108वां था। तो इसका राइट आंसर ये भी सही है, स्विट्जरलैंड है। और 2020 में इसका स्थान जो था 108वां था। तो 2 और 4 किसमें? सी में है, तो C is the right answer. Next question की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वित्तीय संस्था के संस्थानों के लिए जलवायु परिवर्तन कानून बनाने वाला दुनिया का पहला देश कौन बना है? वित्तीय संस्थानों के लिए जलवायु परिवर्तन कानून बनाने वाला दुनिया का पहला देश बनने वाला है, उसका नाम है न्यूजीलैंड।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निम्नलिखित में से किस केंद्रीय मंत्री द्वारा सार्थक योजना की शुरुआत की गई? सार्थक योजना, ध्यान रखिएगा ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रमेश पोखरियाल द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, हाल ही में गुजरात के किस व्यक्ति को सत्याग्रह अगेंस्ट पॉल्यूशन आंदोलन की शुरुआत की? हाल ही में गुजरात के किस व्यक्ति ने सत्याग्रह अगेंस्ट पॉल्यूशन आंदोलन की शुरुआत की? इसके राइट आंसर हो जाएंगे Viral Desai, D number. Next question है, नेशन, नेल्सन मंडेला विश्व मानवतावादी पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया? इसके राइट आंसर हो जाएंगे रुमना सिंह सहगल। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। प्रत्येक वर्ष मलेरिया दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? राइट आंसर 25 अप्रैल को। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में खगोलविदों द्वारा ब्रह्मांड में खोजे गए सबसे छोटे ब्लैक होल का क्या नाम रखा गया है? इसके राइट आंसर हो जाएंगे यूनिकॉर्न्स, ठीक है, सी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। भारत में टीका उत्सव 2021 का आयोजन कब से कब तक किया गया? इसके राइट आंसर हो जाएंगे 11 अप्रैल से 14 अप्रैल के बीच में। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हाल ही में किस राज्य के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा देश के पचहत्तरवें जन औषधि केंद्र का उद्घाटन किया गया? इसके राइट आंसर हो जाएंगे मेघालय, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हाल ही में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश द्वारा रेडियो कार्यक्रम आवाम की बात की शुरुआत की गई? इसके राइट आंसर हैं जम्मू कश्मीर राज्य, या जम्मू कश्मीर अभी केंद्र शासित प्रदेश हो गया है, उसी ने शुरुआत की है आवाम की बात। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य के आदिवासी समुदाय द्वारा सिगमो उत्सव का आयोजन किया गया? तो जैसा कि आप सभी जानते हैं सिगमो का आयोजन आदिवासी लोग करते हैं और ये गोवा में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इब्सा के महिला फोरम की बैठक वर्चुअल आयोजन की गई, इस जिसकी अध्यक्षता किस देश ने की है? ठीक है, तो इसके राइट आंसर हो जाएंगे भारत ने इसकी अध्यक्षता की है। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने सरस आजीविका मेला 2021 का उद्घाटन कहाँ किया? इसके राइट आंसर हो जाएंगे सी, ग्रेटर नोएडा में।
अगला क्वेश्चन है, चौदह फरवरी को किस बंदरगाह पर अंतर्राष्ट्रीय क्रूज टर्मिनल सागरिका का उद्घाटन किया गया? इसके राइट आंसर हो जाएंगे कोची बंदरगाह। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हाल ही में भारत के किस शहर में देश का पहला एम्प्यूटी क्लिनिक खोला गया? इसके राइट आंसर हो जाएंगे चंडीगढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। फाइव फाइव अवार्ड से किस बॉलीवुड अभिनेता को सम्मानित किया गया? फ्रेंड्स ये फीफा अवार्ड से होना चाहिए, यहाँ पे फीफा अवार्ड है ये, तो फाइफा अवार्ड भी बोलते हैं इसको। फाइफा अवार्ड से किस अभिनेता को सम्मानित किया गया? तो इसके राइट आंसर हैं अमिताभ बच्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस भारतीय संगीतकार को अलर्ट बीइंग आइकन अवार्ड से सम्मानित किया गया? Right answer A R Rahman. अगला क्वेश्चन है, जनवरी 2021 में किस राज्य में भारत के सबसे लंबे सड़क आर्च ब्रिज का उद्घाटन किया गया? इसके राइट आंसर हो जाएंगे मेघालय में। अगला क्वेश्चन है, सैन्य ताकत के आधार पर जारी ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में भारत का स्थान कौन सा रहा? तो ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में भारत का स्थान चौथा रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। टोक्यो ओलंपिक के संचालन समिति के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इसके राइट आंसर हो जाएंगे सीको हसीमोतो। ठीक है, इन्हीं को नियुक्त किया गया है ओलंप टोक्यो ओलंपिक संचालन समिति के अध्यक्ष के रूप में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे नैस्कॉम की पहली महिला चेयरपर्सन के रूप में नियुक्त किया गया है? इसका राइट आंसर है रेखा मेनन। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये फ्रेंड्स। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन 45 नंबर क्वेश्चन है, मार्च 2021 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एवं बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना ने किस यात्री ट्रेन को हरी झंडी दिखाई जो भारत और बांग्लादेश के बीच में चलने वाली है? उस ट्रेन का नाम है मिताली एक्सप्रेस। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2023 में किस देश में विश्व मुक्केबाजी प्रतियोगिता का आयोजन की जाएगी? प्रतियोगिता आयोजित की जाएगी, इसके राइट आंसर हो जाएंगे उज्बेकिस्तान में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस अफ्रीकी देश को डब्ल्यू एच ने ट्रोकोमा मुक्त घोषित कर दिया? ट्रोकोमा जो आंख की बीमारी होती है उससे मुक्त कर दिया, उससे मुक्त घोषित कर दिया उस देश, तो देश का नाम है गाम्बिया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश में सर्वाधिक एफडीआई आकर्षित किया? किस देश में सर्वाधिक एफडीआई आकर्षित किया? एफडीआई मतलब फॉरेन डेवलपमेंट इन्वेस्ट किस देश में किया? राइट आंसर इसके हो जाएंगे गुजरात। अगला क्वेश्चन है, बजट 2021-22 में उज्ज्वला योजना के तहत कितने लाभार्थियों को और शामिल करने की बात कही गई है? तो इसके राइट आंसर हो जाएंगे 1 करोड़ लाभार्थी को और उज्ज्वला योजना के तहत शामिल किया जाएगा। लास्ट क्वेश्चन है, हाल ही में महाराष्ट्र सरकार ने गोरेवाड़ा चिड़ियाघर का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा है? इसके राइट आंसर हो जाएंगे बाला साहेब ठाकरे के नाम पे। तो ये रही टॉप 50 क्वेश्चंस इस वीडियो सीरीज़ के। इसी तरह के 20 वीडियोस आपको एवरी डे 9 पीएम में अपलोड कर दिए जाएंगे। ठीक है, तो हमारे चैनल से जुड़ जाइए, जो ये सारे क्वेश्चन आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।